हेलो स्टुडेंट कैसे हैं आप लोग उमीद करते हैं बहुत अच्छे होंगे तो जैसे कि आपको पता है कि पंजाब पड़वारी के लिए हम आपके लिए एक मैरत्फोन लेकर आए हैं जिसमें की कंप्यूटर के मॉस्ट इंबॉर्ण जो कि आपके एक्जाम के लिए बहुत हैल्फुल रहने वाले हैं उनको हमेखे करके यहां पर डिटेल में डिस्कस करेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं बैरी फॉस्ट क्वेश्चिन से और यह देखिए आपके कंप्यूटर स्क्रीन क क्यों ले रखा है वो है जिसे कि आप लोग बिंडोस के नाम से जानते हैं अगर बिंडोस नहीं होगा तो कोई भी काम आप लोग नहीं कर पाएंगे अब सबसे पहले यहां पर यह समझे पूछा गया है विच और फॉलॉइंग यूज इस मल्टिपल सी प्यूशन दा मैनी जोब necessary responsibility यहांब यह पूछा गया है कि एक टाइम के उपर मल्टिपल जोब किस CPU ऐसा कौन सा मल्टिपल जा एक्जीकुशन के लिएAI करते हैं किनfred कराने के लिए तोसे किया बोला जाता है मल्टि टास्किंग, मल्टि प्रोग्रामिंग, मल्टि थ्रेडिंग, एंड मल्टि प्रोसेसिंग जखो अगर मल्टि टास्किंग की बात करी जाए तो मल्टि टास्क का मतलब होता है कि एक टाइम के उपर मुल्टिपल टास्क जो है परफॉर्म किया जाए सिंगल कम्प्यूटर के थू जैसे कि आप लोगों ने क्या कर दिया एक तरफ सौंग क्या कर दिया अपने प्ले कर दिये और दूसरी तरफ अगर मैं बात यहां पर करता हूं इसके साथ में आप लोगों और यहां ने डाउन्लोडिंग लगा दिया और तीसी साइड में आप लोगों ने अगर मैं यहां पर बात करता हूं तो आप लोगों ने बैकेंट पे या फिर आपने लोगों करती है लोगों क्या कर रहे हो उसको क्या ब्लब जाता है यहां पर पूछा क्या है कि use of multiple CPU multiple CPU उसे आप लोगों ने execution करानी है तो यह तो आंसर नहीं बनेगा multi programming में programming की बात आती है तो यहां पर यह भी आंसर नहीं बनेगा awfully बात आपको clear है multi threading की अगर बात करता हो तो multi threading का मतलब क्या होता है बड़े टास्कों छोड़े पार्स में डिवाइड कर लिए जाए और उससे आगे अगे दिया जाए ताकि हम उसे कम टाइम पर ज्यादा execution करवा पाएं अब बचा क्या multi processing अब नाम से पता चल रहा था कि multiple processes जो हैं आपके पास चल रही है तो उसकी execution पर multiple cpu से multiple जो हैं jobs आप लोग execute कराते हैं उसको क्या बोला जाता है multi processing उसको क्या बोला जाता है multi processing यहां पर बोला जाता है तो hopefully बात आपको अच्छे से clear होई होगी next बात करते हैं अगला question अगला question है वह आपके पास और भी ज्यादा important है यह लिया गया है इंपूड आउट्वोट से यह कहां से लिया गया है इंपूड डिवाइस से आपके पास question को लिया गया है अगर इंपूड की बात करता हूं इसमें इंपूड का काफी चीजिया आप लोगों को होनी चाहिए देखो इंपूड डिवाइस से question है अब यहां पर बात करता हूं तो इंपूड डिवाइस में पूचा क्या गया विचो फॉलॉइंग इस नौट पॉइंट एंड ड्रो अब मतलब यहां पूचा गया कि इन में से कौन सा पॉइंटिंग डिवाइस पॉइंट का मतलब क्या होता ठीक है ना अगर पॉइंटिंग डिवाइस के बेटा में बात करता हूं तो माउस का दर उल्टा करके देखेंगे तो यह कुछ आपके पास इस तरह के शेप होती है तो माउस को जबी उल्टा करके तो अच्छे से मैं इसको ड्रो करता हूं यहां पर सबसे पहले क्या होता है क्वाइंट क्रीट होता है सबसे पहले क्या होता है क्वाइंट क्रीट होता है फिर आप माउस को पकड़के लेफ्ट की तरफ राइट की तरफ तो या फिर बोटम की तरफ घुमाते हैं उसका एक्शन मतलब एक इवेंट पर हो रहा है और लास्ट म है इसी बज़े से माउस को क्या बोला जाता है पॉइंट होना इबेंट होना और एक्षिन होना इसको क्या बोलते हैं अब यहां पर यह को होता है तो मतलब यह तो आंसर नहीं बनेगा अगला है जोईस्टेक जो कि गेम्स में आप लोग यूज करते हैं तो यह भी आंसर नहीं बनेगा क्योंकि आपने आप में क्या होना चाहिए इक तरीके से क्या करने का इसी इसको पूरा का पूरा क्या करेगा कोपी काम करता है तो यह कभी आंसर नहीं बनेगा तो इसलिए यहीं तो उसमें पूछा था अब इसके थूरूस ने आपके सारी के सारी नौलेज यहां पर चेक कर लेनी है देखे करके आप लिख भी सकते हैं कौन कौन से से अलावा आपके पास पॉइंडिंग डिवाइस से सबसे आप लोग लिख सकते हैं जोईस्टिक अ यह पिर है आपके पास लाइट पेन फिर आपके पास एलेक्ट्रोनिक पेन फिर है आपके पास ट्रैक बोल अ पिर आपके पास अगर हम बात करता हूं टच्च पैड़ अगर पर आपके टाश्क्रीन अब यहां बेजी समझनी पड़ेगी टच्च्रीन अगे फरदर दो पार्ट में है यह इन्पुट भी है और यह आउटपुट भी है क्यों यह इंपूट डिवाइस भी होता है और यह आउटपूट डिवाइस भी होता देखो जब भी आप टच्च्रीन के ओपर जाते हो तो जो आपका मुआइल फोन इसका सबसे अच्छा एक्जामपल है अपने मुआइल फोन पर जबी आप लोग ने इन्पूट दी तो मतलब टच्च किया फिंगर टच्च करें डाट मींस वह आपने इन्पूट दी अपने मौई फोन के ओपर और उसकी आउट्पूट सेम ही जगह की ओपर आती है तो इस वज़ए से टॉट स्क्रीन इन्पूट प्लस आउट्पूट डिवाइस बहुत होता है यह बहुत टाइप रोडिवाइस होता है तो होपली यह क्वेशन भी आप लोगों अच्छे से यहां पर क्लेर हुआ हमने पर्टिकूल कहां से लिया है मैं सब्सक्राइब से यहां पर लिया गया है अब देखो अगर मैं यहां पर बात करते हो साफ तो पर इसने क्या लिखा है विच्छ फॉलोइंग इस यूज़्ट फॉर कॉपिंग और सेलेक्टिड फॉर्मेटिंग इन्हें से कौन सा है पर्टिकूलरी कॉपिंग और फॉर्मेटिंग आपके पास कॉपि करता है किसी फाइल की फॉर्मेटिंग को ना की डेटा को यह समझे कॉपिंग अब यहां भी पूछा जा रहा है कि यह एमस वर्ड में इसका एक्जाम्पल से आप लोग और ज्यादा क्लियर होगा मान लि मैं लिखा है जो है माइ को सब्सक्राइब कि अदो एसे बहुता है यह अच्छाल यह और दूसरा मैं आ Fenyल को लिखा हुआ नो tir causing cat Gall आप से आव इसका कॉंटेंट अलग है इसका कॉंटेंट अलग है दोनों का कॉंटेंट तो अलग है और मैं चाहता हूँ कि दोनों का content अलग रहे पर format दोनों का सेव हो जाए तो इन में से एक option का use करके आप लोग इसका use कर सकते हैं तो इन में से कौन सा वह option है तो यह याद रखना है control प्लस shift प्लस c control प्लस shift प्लस c यह किसके लिए होता होता है copy of formatting यह किसके लिए होता है और फॉर्मेटिंग आपके text के format को यह copy करता है याद रखेंगे यह text के format को copy करता है data different रहेगा सिर्फ हो सिर्फ फॉर्मेट को कॉपी होगा और केवरी आप से पूछ लेता कि इसका पेस्ट का क्या रहेगा तो पेस्ट का बताएंगे control प्लस shift प्लस वी यह पेस्टिंग का है यह जैसे आप लोगों नहीं से यहां से copy किया ना इसको पीस्ट भी तो करना है इस जगा पे तो जहां से पूरा स्लेक्ट करेंगे तो control प्लस shift प्लस वी कर देंगे तो format कॉपी हो जाएगा ठीक है तो इसका भी आपको पता होना चाहिए क्योंकि अब देखिए विच और फॉलॉइंग इस यूज तो ऑपन दा पॉर्मूला टैब तो इंसर्ट प्रेस एंड कस्टमाइज फंक्शन एंड कैल्कुलेशन इन पहली बात आपको सबसे पहले पता चल गए कि जो क्वेशन है पार्टिकुलर कहां से लिए गया है अभी डारेक्ट पूछा गया है इसमें कुछ भी नहीं करना है इसमें सिर्फ आपको याद करना है कि अगर हम लोगों ने इंसर्ट करना है कोई भी कस्तमाइज का काम करना है क्योंंक्षिंस का करना है तो उसके लिए क्या है आपके पास में पूछी जाती है आपके अगले क्रीशन that helps user in system maintenance task is known as तो अब आपके पास यह दिखिए यह जो प्रोग्राम देट है इन जी सिस्टम मेंटेन सट ठेके मेंटेनस तास्क की बात यहां पर हुई है इस नौन एज व बोला जाता है transferиков कॉमिकेशन प्रोग्राम अब देखो सॉट्व्वएर बेटा आपके पास थीन टाइब के होते हैं पहला होता सिस्टम सॉफ्वेर दूसरा है एप्लिकेशन और तीशरा होता है यूटिलिटी अगर मैं बात बताओं तो सेंट कुछ बुक्स ऐसा भी लिखती हैं कि दो ही टाइप को सौर्डवेर होते हैं अगर यूटिलिटी जो है वह अप्लिकेशन के अंदर आता है वह लिखने का तरीका है इसमें से कोई दिक्कत की बाख नहीं है तो आप सिस्टम पर काम ही नहीं कर पाएंगे मतलब यह तो नहीं होगा अब यहां पर बात हुई है कि समयते हैं यहां पर हुआ है कि सेट प्रोग्रम है यूजर सिस्टम मेंटेनस डाक टास्क इस नौन ऐस तो यह तो पर्टिकुलर यह बोल रहा है कि अगर मैं किसी पर्टिकुलर वैल्ली को डिलीड कर दो ना है मिटा साथ हूं आपके सिस्टम से तो मेरे पास उसकी वर्किंग के उपर इफेक्ट पड़ेगा तो यह तो आंसर नहीं बनेगा और ट्रांसलेटर तो आपका पहले ही कट गया अब इन दोनों में से आंसर है रेस ते दो गोड़े तो पहले ही बार हो गए है अगर हम आपके पास ऐसे जो सिर्फ वसर अपनी डिलीड करते किसी और की नहीं अगर मैं बात करता हूं एप्लिकेशन अप्लिकेशन में जैसे अगर एमेश वर्ड की में बात एमेश ऑफिस से लो ज्यादा अच्छा रहेगा अगर एमेश ऑफिस लेते हैं अगर एमेश ऑफिस को डिलीड भी कर देते हैं तो पर्टिकुलर उसकी खुद की प्रोपर्टी इन हां आपके पास अफेक्ट होते है किसी और की नहीं क्यों एक चीज़ समझो अगर एमेश ऑफिस को डिलीड करता हूं तो आपके सिस्टम से एमेश वर्ड पर काम नहीं कर पाएंगे एक्सल पर काम नहीं कर पाएंगे तो खुद की प्रोपर्टी हाम हुई किसी और की का हाम नहीं हुई अब यूटिलिटी जो है यूटिलिटी का मी अब यूटिलिटी मत का मतलब है कि आपके पास अन्हांस किया जाए अब देखो आंसर क्या बना सैट ऑफ प्रोग्राम है यूजर सिस्टम तो मेंटेन स्टास्क इस नोवन इस यूटिलिटी प्रोग्राम या फिर यूटिलिटी सॉफ्ट विर जो कि सिस्टम की स्पीड को बढ़ाने में आपी help करते हैं कोन-kोन से होते हैं इन्टी वायरस कि अगर एंटी वायरस की अगर मैं बात करता हूं तो पर्टिकुलर्ली आपके पास आपस जो है रखा जा सकता है कि एक एंटी वैरेस आप इसमें ही रखेंगे क्यों क्योंकि आप खुद भी निकाल सकते वर एंटी वैरेस तो काम बना बनाया आपको कर देगा बैक अप कि विंजिप कि विंड रेर तो इन दोनों को कंप्रेशन टूल भी बोल देता यहाद रखेंगे विंड विंड रेर क्या होते हैं दो कंप्रेशन टूल होते हैं यह किसी भी हैवी स्टाम को कर देते हैं चोटा कर देतें तो याद रखेंगे कंप्रेशन लोह होते हैं विंड जी पूर विंड रेर क्या होता हैं तो कंप्रेशन टूल होते हैं जो किसी भी वभी फाई को क्पॉफरेस करें चोटा बना देते हैं तौन हो duż ay पाएं तो बढ़ते हैं अगले कुशन में बात करता हूं अगले में क्या पुछा गया है तर्म यूस्टु डिस्क्राइब सब्सक्राइब करते हैं तो आपके पास हाडवे जिसका जो है राइट अंसर बनेगा जिसको की तच भी आप लोग कर सकते हैं और दा फिजिकल कंपोनेंट ऑफ कंप्यूटर जो है फाइनल आंसर जो बनेगा देट इस और हाडवे रांसर बनेगा ठीक है तो होफ़ ले बात आप लोगों को यहां पे क्लेर है ठीक है बढ़ते हैं नेक्स वेशन की तरफ अगले क्शन देखते हैं अगले में क्या है आप आपके पास कि दप्रोसेस्ट ओव कंबाइनिंग स्टैक इंफ्रोमेशन इन पॉब्लिकेशन तो गैदर बिग वेरियेबल इंफ्रोमेशन इन डेटा सोर्स टू क्रिएट वन मर्ज पॉब्लिकेशन इस पोल्ड अब सबसे पहले तो यह समझे की कुशन लिया कहां से गया ह यह आपके पास क्वेशन जो है पर्टिकुलरी मेल मर्ज से लिया जाता है क्योंकि यह पॉब्लिकेशन का काम है आपके पास स्टैक्टिक डीटा को कंबाइन करने का डेटा सोर्स का जहांवे भी बात होगा यह कुछ एक वर्ड्स होते हैं जिनके आमें पता चल जाता है प हमने पड़ा यह पर आईगा देखो संपल से बात है आज के रेट में सभी बच्चों का इमेल डी है नव ये पता होना चाहिए क्यों कि कोई भी फोम आपका भीना एमेल के भरा इसस्ति करके यहां चाहिए आजाए आंक बंद करके आंसर मेल मर्ज करके आ जो बात करते हैं जोडते हैं जिसे किसी को ग्रीटिंग सेंड करने पचास लोगों को तो आप कर सकते हैं वह अलग बात है कि आज की डेट में हमारे पास मल्टीपल और तरीके हैं बड़ यह भी एक तरीका था त यहां से नॉलेज चेक कर रहा है कि इसमें क्या पूछा गया है देखो जी क्लास अगर मैं बात करता हूं इसमें क्विश्चन में देखते हैं क्या पूछा गया है विच ऑफ दा फॉलोइंग इस नोट एप्लिकेबल इन डेक्स्टोप कम्प्यूट पब्लिशिंग अब प कपड़ों की दुकान पर जाते तो वहां पर सुन्दर काम हो का काम रिपोर्ट राइटिंग का काम हो उस जगह पे आप लोग जो यूज़ करते हैं उसका यूस करते हैं तो नहीं बने गाई वुक पिंग जहां पूरी इंप्रोमेशन होती है उसे ब्रोशर बोला जाता है और पेपर बिल्कुल बारींग से जिसमें उनके एक्जाम सेंटर या किसी बी चीज की इंप्रोमेशन आपको प्रवाइड करते हैं या फिर जब सुबर निउस्पेपर आप लोग देखते हैं उसके अंदर छोटे-छोटे पर रंगीन पर जाते हैं वो जनरली वो लीफलेट्स होते हैं क्यों यह उसके अंदर आपके पास इंफ्रमेशन होती है तो डेक्स्टर पॉब्लिशिंग का मतलग है कि ऐसी इंफ्रमे तो कर रहे हैं नहीं पर्डिको यह काम प्रेजंटेशन का नहीं होता है यह पिप्रिटी बगारा में वर्ड में आपके पास वर्ड वर्ड वर्ण सुरी पावर्पॉइंट में पर डिका जाता है तो हॉपवली यहां पर यह बात आप लोगों को क्लेव है ठीक है चलिन फॉक्सरोब का पहले मीणि समयते हैं मतलब क्या होता है अगर क्रोप के मथक्या डेग्रिये है काटना करना किसी भी चीछ कि अगर मैं बात करता हूं तो आप लोग देखिए पहला लिखाए डिसकार्ड ग्रेपार्ट ओपिक्चर अगला इंक्रीज दा साइज और पिक्चर यह तो इनक्रीज पर कभी नहीं होगा डिलीड दा पार्ट ओफ पिक्चर या फिर अग्षर बच्चों को डाउड जो आता है दोनों पर होता है दिसक डिसकार्ड ग्रेपार्ट का तो कोई मतलब भी नहीं है अब आपके पास जैसे आप लोग यहां पर आंसर बनेगा करेक्ट ऑप्शन डिए पार्ट ओपिक्चर अब जैसे आप लोग इंटरनेट से कोई ची स्पेस है उसको क्या करना है या कुछ और बीच तरह के का तो पर्टिकुलर इसका काम जो होता है डिलीड करना होता है किसी भी पार्ट को ओफ़ववली आंसर आपके पास यहां पर क्या है कि अप्शन ठीक है चलिए नेक्स विशन देखते है नेक्स विशन में आपके पास क्या है नेक्स विशन में आपके पास क्या है just stand for ठीक है अब मैं इसकी यहां में बताता हूं वर्ट आ आपके पास but you see is what you get एस का ανिसर बनेगा वर्ट यू सी इस वर्ट यू गेट ठीक है तो computer से आप क्या करवाना जाहते हैं क्या देखना चाहते हैं जो देखते हैं वो करवाना चाहते है तो बनेगा बी ऑप्शन वाट यू सी इस वाट यू गट यह आपको याद रखने क्योंकि यह पेपर के आपके पार्ट में बनता है ठीक है अगला है आपके पास यहां पर अकॉंफिडेंशन फाइल बड़ी इंपोर्टन फ सब्सक्राइब मतलब आप लोगों के पास एक बहुत इफेक्टिव तरीका क्या है जिसमें बहुत इंपॉर्टन फाइल आपके सिस्टम बें पड़ी है उसे आप वहां से डिलीड करना चाहते हैं तो से पहला तरीका बोला जा रहा है कि रीनेम कर दो दूसरा तरीका बोला कि दा रीजैकल मिन और डी में उसकता नहीं औ ॉसका नहीं हो चकता मिन अगर कोपी करते हैं को मतलब क्या है कोपी जब भी आप किसी भी चीज को करते हैं तो इसको डिलीड करने का फाइदा नहीं होगा यह आंसर तो कभी नहीं हो सबसे इफेक्टिव तरीका जो है वो यही बनेगा डी अगला क्या है आपके पास इस क्विश्चन में देखते हैं दा टेक्स्ट दाट गेट डिस्प्ले इंस्टेड ऑफ इमेज वें दा इमेज फेल्स तो ओपन और वेब पेज़ इस नौन ऐस देखो बिटा अगर मैं बात करता हो यहां पर बोला कि जैसे इंटरनेव के ऊपर आपने कोई प्रोग्रामिंग की है पर यह आप लोगहों चाहते है उस स्पेज के Holdender अप्र पर इमेज नहीं होती है तो उस टाइम पर जो पर एपन होता है ठोटक फेल हो जाती है ओपन होने विए इमेज जो है टो ओपन होनब फेज इस नोवन आजूंव अल्टरेटिभ्ट टेक्स ओर टो टेक्स लिंक्ड टेक्स्ट और आपके पास स्थिमेज अगर में बात करता हूं तो इसका क्या रहेगा देखो आपने इमेज जो है फेल हो जाती है तो प्रोग्रामर जो करते हैं वो एक चीज करते हैं कि अगर कोई चीज पर्टिकुलरली ओपन नहीं हो रही है तो मैं कुछ ना कुछ ओड्रेंट मैठर दूंगा तो मैं क्या करता हूं वहां पे लिखवा देता हूं एरर 404 आपने देखा होगा कि कोई चीज आप लोग डाउनलोड कर रहे हैं अपलोड कर रहे हैं या कोई ओपन करें वह ओपन नहीं हो रही है तो वहां पर लिखा हुआ जाता है एरर 404 तो यह होता है तो कि आपके पास कुछ समस्य है आप देख लिजिए ठीक है आपको बात आपको clear है अगर मैं बात करता हूं अगले क्वेशन में क्या है अगला क्वेशन है विच ऑफ द स्टेटमेंट इस कॉर्रेंट उन्हीं से कॉन से स्टेटमेंट पर रिप्रेंट थे हैं जो कि आब दिख भी रहा इस में क्या है एकसल क्वेशीट में कंटेन ओनली वन यह प आपके पास यहां पर क्या है एक्सल प्रेडशीट में मल्टिपल वर्क बुक इन्दर मल्टिपल स्प्रेडशीट होती तो बने गाई अगर मैं बात करता हूं एक्सल वर्क बनेगा कि एक कब आपके पास एक्सल जो फोता है उसके अंदर मल्टिपल बेंद देखो अगर मैं यहां बात करता हूं आपके पास एक्सल आप ने ओपन कर आप यहां पर आपके पास जब्विए आप शैंस आपर करते एस तो यह शीट जो है इसको क्या बहुते हैं आपके पास default sheet default sheet होती है default sheet है default sheet किसके अंदर है workbook के अंदर this workbook के अंदर क्या है multiple sheet आपको मिलती है answer is d option hopefully आपको यह बात यहाँ बैच्छे से clear है इसका answer क्या बनेगा d option ठीक है जी चलिए next question के बात करते है है अगला कर्शन यह रहा next question में देखते है क्या है which of the following statement is true regarding to the website अब website के regarding इंद में से कौन से information जो है वो देखते हैं सबसे पहले information में क्या लिखा यह चक करते हैं पी information में अब ब्लोग is a website that contain of that consists of post and revised chronological order हाँ बिल्कुस सही है पहली बात तो अगला है क्यों विकी इस अब website that is designed to allocate people to collect and collaborate and easily विकी का मतलब है Wikipedia Wikipedia एक website है जिसके उपर आप बहुत सारे लोग collaborate कर सकते हैं easily तो दोनों ही यहां पर बात बिल्कुस सही होती है एब अगर पी और क्यों भी तो आंसर क्या बनेगा सी ऑप्शन जो कि दोनों की दोनों यहां पर क्या है सही है बी और सी ऑप्शन बोथ पी और क्यों आट्रू ठीक है नेक्स देखते हैं अगले question में अगले question में आप देखते हैं किया है अगले question में आप देखते हैं क्या है the content of most of ram are dash thus making them unstable for a long term data storage अगर मैं यहां बात करते हैं the content of most form of RAM are dash बोलाटाइल दस मेकिंग दा अन्सुटेबल फॉर लोंग टर्म डेटा स्टोरेज तो बोलाटाइल मेमरी आपके पास होती है नौन बोलाटाइल का मतलब क्या होता है पर अब रैम के एक बात याद रखेंगे जब भी रैम आता है ना जहां पर वर्ड रैम आ जाता है रैम का मतलब ही होता है कि अक यह आगए रख्याय रोम का मतलब होता है नौन बॉलाटाइब लेकर मतलब होता है आपके बनक पास Str कि मतलब होता है आपके पास सब्यों अभी यह आप यह जो है वह ए मृमिरी मेमरी होती है होती है यहाद रखेंगे थो मैंने जो अईडिये लगाये कि इसका क्विस्षिन का अंशर क्या बनेगा वो डिरेक्ट्र यहां से लग गया मिनको कि भी यह रैम के case में कभी पर्मेनित होगी नहीं सकता रैम का मीनिंग ही होता है बोलटाइल बोलटाइल मानें तो जिए जिए लिए जिए आंसर बनता है और लोगों को यहां के बात अच्छे से और भी क्लेर हुई होगी चलिए कि बात करते हैं आगला वेशन क्या है आपके पास नेक्स वेशन देखते हैं एक्स में क्या है दप्रोसेस ओफ कोपिंग सभब फाइल्याईक आप सीडि doisन ओर फी करते हैं पर लोग एकल्ड को आप लोग को यह इस प्रोस्यशातर को क्या हूँ गर जाता इस स्टोर इंग बोला जाता है फी funktion 5 count तो बनेगा नहीं सट्री कोपिंग बनेगा नहीं अपने बच्पन में सुना होगा कि जलान नहीं जलाना नहीं होता है जो प्रसेस होता हैं एक सिस्टम से दी के ओपर गाने डालने और लेको इसको बोला जाता है इन रिस्पेक्ट ओफ कंप्योटर आप पहले पूचा है आपके पास लीस्ट मैच कम से कम मैच तो अगर मैं बात करता हूं आपके पास CRT लीस्ट CRT cathode ray tube आपके पास rapid only memory CPU central processing unit यह तो आंसर बनी नहीं सकता क्यों यह तो पूरा मैच कर रहा है अगर मैं बात करता हूं cathode ray tube यह भी पूरा आंसर बन रहा है बंजी कितने के पराबर होता है वन जीरो टूफॉर वन जीरो टूफॉर वन जीरो टूफॉर इंटुएट तो यह सारे आंसर हो सकते हैं पर ध्यान को बेटा यहां पूछा है लीस्ट मैच लीस्ट का मतलब होता है कम से कम राम का वॉन को फूलर्म होता है रीड ओनली मेम्री घ्रीड ओनली मेमरी से भी है एट अल्üstॉ हरी मियंख बंघू आप पी चली making brush को लुटे नेक्सरिशन की बात करते हैं चलीर नेक्सरिश्ण के नक्टन यह अगरग में देखते हैं identify the correct order or of the following storage devices based on storage capacity from lowest to highest अब यहां पर आपसे पुछा गया कि कम से कम lowest से चलते हुए highest की तरफ बढ़ना है lowest से चलते हुए highest की तरफ बढ़ना है अगर lowest की मैं बात करता हूं सबसे पहले है cd फिर है busresp फिर है dvd पहुर्क आगि सबसे पहले बात किरी जाएका सबसे पहले कहता बात करता हो हम लोग मानते हैं 700 in b अग्यागा है dvd कि के अगर बात कर तो डे वी डी अलग लग तरीके से जो अब इसमान के चलिए 17.08 GB तक Pac maximum हो सकता है और blu-ray disc सब्सक्राइब ब्लू-रे डिस्क तेक Remember बात करता हूं तो यह आपके पास 25 जीवी तक होता है 50 GV तक ही आपके पास 25 जीवीू से ने के 50 G V तक होती है तो लेकि यह एकंट सेख्वेञ्स अब आपके पास यहां पर क्या है and eat वन गया पी कि बाद आपके पास यहां पर बन गया r यहां पिवार की पर रख करता हूँ यह रहा हमिश्ण आप के पर अगले क्वेस्ट देखते हैं अगले में इसमें क्या पोला गया यह बहुत और बहुत जाथा इंब बॉड़ाल इसने क्वेशन का मीनिंग नहीं समझ पाते हैं कि यह क्या पूछा गया है अब देखिए इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया है आपके पास while while sending an email to a differentiate among CC and BCC field which one of the following statement is पहले तो यह समझो कि CC का फुल फॉर्म क्या होता है CC का फॉल फॉर्म होता है carbon copy CC means carbon copy and BCC stand for BCC stand for blind carbon copy blind carbon copy CC means carbon copy and BCC stand for blind carbon copy अब CC में क्या होता है कि एक mail आपने अगर किसी को CC करती तो ने जो आपके पास CC की है तो CC वाले बंदे को से 2 दिखता है और BCC वाले बंदे को CC भी दिखता है और 2 भी दिखता है अगर आपने एक particular एक फाइल multiple लोगों को भेजनी है तो आप लोग क्या करते हैं CC और BCC का यूज करते हैं पर CC में क्या होता है कि मैं बस ये बताना चाहता हूं कि मैंने ये mail मैंने 2 था तो मैंने send की है किसको CC को और मैं BCC में बताना चाहता हूं कि मैंने send की है CC में इतने लोगों को मैंने CC किया है और BCC में भी आगे हमें पता चल जाता है मतलब BCC के through हमें पिछले इतने लोगों को send हुई है वो यहां पता चल जाता है तो इसका जो answer बनेगा वो देखते हैं क्या और कैसे रहेगा सबसे पहला है recipient of the in the two field can see the email address that are in the BCC and CC field recipient जो प्रापत करता उसको थोड़ी ना पता चलेगा recipient in CC field can see the email address that are to two or BCC recipient in BCC जो BCC का है field can see the email address that are in two or CC मैंने अभी आपको बताया कि जो BCC का है उसको टू का भी पता चलेगा उसका CC भी पता चलेगा उसका जो answer बनेगा वो बनेगा सी option उसको दोनों का ही address जो है पता चलता है उसको दोनों का ही address पता चलता है यह question था अब आप मैं से कई बड़ी बच्चे हमें बहुता है कि सर यह तो हमारे topic है ही नहीं बेटा ऐसा है ही नहीं अगर मैं बात करता हूं यह आपके एक्जाम का topic है क्यों क्योंकि आज की डेट में आप लोग यह office productivity टूल है this is your office productivity टूल तो यह आचाता है ठीक है ना जैसे MS word पाबर ट्वाइंट एक्सल जो है वह आपके पास office productivity टूल है इमेल आल से जैने office productivity टूल बेटा आपको क्लिए डन नेक्स बढ़ते हैं अगले question की तरफ अगला question जो है यहां पर यह है next question की तरफ मैं बात करता हूं यह उसी का ही आगे है अब इसके आगे यहां पर देखते है है री तूस टीच आपके पास तीचर यूज वी एल इस वी टूल डिजाइन तो डिलीवर कोस्त ओनलाइन एक क्रोणियों वी लटी देखो आपके पास यहां पर बात करता हूं इसका अंसर क्या बनेगा इसका याद ही रखना है वर्चुल लर्णिंग अगर ओनलाइन आप दोगत रही है एक वरच्व लर्म नेंग है डिक है कहीं ना होग अपने क्या हो रहा है को बर्चुल लर्णिंग एंवाइरमेंट क्या बनेगा वर्चुल लर्मिंग एलनिंग write करते हैं अगले वेशन में क्या है वेच ओफॉलाइंग स्टेटमेंट इस ट्रू इन रिस्पेक्ट ओफ वायरलेस अब वायरलेस के रिगार्डिंग इन वे से कौन सी आपके पास यहां पर ट्रू है वो देख लेते हैं सबसे पहले क्या लिखा हुआ है ब्लूटूथ इस वायरलेस टेक्नोलोजी विच चैन बी यूज तो कनेक्ट दी हैड्सेट ओफ मॉवाइल पॉन हां बिल्कुत सही है बाई चोटे उसके लिए हम रिए उसकर पहले हैं ब्लूटूथ इस लोंग रेंज लोंग रेंज लिखा हुआ है ब्लूटूथ चोटे ज सिद्धा निकल क्या रहा है ए और सब्सक्राइब आपके बारे में देखो थोड़ा सा एक तरीके से और बनाउट में भी आ जाता है अगर जाबा के गरम मैं बात करता हूं तो जाबा आपके पास क्या है जाबा इस दाने प्रोग्रामिंग लेंग्वेज बात ही आपर खतम कर दें अब जैसे प्रोग्रामिंग लेंग्विज की बात करता हूं तो जैसे आपके पास सी आगी टी प्लस प्लस आगी ठीक है डोटनेट आगी पीएच पी आगी पाइथन आगी ठीक है पर्ल आगी और दुरियां भरकी एक्सेप्टर आपके पास है आगी दुनिया भरकी पचासो लेंग्विज हैं जो कि आपके पास मार्केट में अबेलेबल हैं तो इसका मतलब है कि हमें थोड़ा जानकारी यहां पर जुरूर होना चाहिए तो और बनाट करके यहां पर कैपरी पूछ लेता है ठीक है तो आंसर क्या बनेगा दी आप्शन आप आपका जो है वह यह है अगर बात करता हूं ओसियार जो है का आप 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 पास बहुत ही बॉर्ण डिवाइस है जिसके फुल फॉर्म आप लोगों से कई वरी पेपर में पूछ रही जाती है तो सियार का फुल फॉर्म आप सभी को जनरली यहां पर पता होना चाहिए अगला है और अफ्लाइं का डीडर नहीं होता है और टीकल करेक्टर रिकोगेनीशन और वह सी आडिवाइस का हम लोग यूज कहां पर करते हैं तो चक्ट दा ओएमाशीट होते हैं उसको चक करने के लिए आप किसका यूज करते हैं इस वह सी आडिवाइस के थुरूँ स्ट्विलेंट है कितने के फिफ्टे-सिक्स के बारे में आपको बताना है बेटा तो आपको यहाँ पर मैं बता दूँ सिंपल सी बात है आपको यहाँ होगा एट फोर टूवन अब इसको लिखने का तरीका होता था वान टू पॉर एट आपके पास सोलह बत्तिस और चॉन 42 और श सोलह कितने होते हैं आपके पास 56 अगर हम बात करता हूं 111 बाखी जीरो-जीरो-जीरो तो इससे ता सर क्या जएगा ए और आपके पास यहां पर आंसर आजाएगा आप चाहें तो इसकी अगे कितना भी बड़ा ओर यहां पर लिख सकते हैं जो भी आप लोग से पू वन इस नोट एनी काइंड ओफ प्रिंटर अब इनमें से कौन सा प्रिंटर नहीं है सबसे पहले आप से यह पूछा गया है अगर बात करता हूं कौन सा प्रिंटर नहीं है इंकजेट प्रिंटर होता है जिसमें लिक्विडिंग क्यूज करते हैं डेजी बील प्रिंटर होता ह है नोमार्योंटिक्स प्रिंटर होता है जो क्या बनेगा इपके पस आपके पस volte यहां पर बनेगा फ adviser में बैसिक बात है कि क्वेशन आपके बास कहीं से भी पूछे जा सकते हैं ठीक है अब देखो अगला क्वेशन के विए बच्चे बोलता सर्फ प्रोग्रामिंग लेंगवी तो है ही यहां से बने सकता इस नहीं बोल सकते विच ओफ फॉलोइंग इस नोटने कम्प्यूटर लैंगविज इन्वेसे कौन सी कम्प्यूटर के लैंगविज नहीं है अगर बात करता हूं तो आप लोग सारे जानते हैं सबसे पहले जो होती है वह लैंगविज होती है फॉट्रों जो है एक को कॉमन बिजनेस ओरियंट्र लैंगविज और फॉट रं का होता है प्यर मुला ट्रांसलेशन रखिए के आप बात को चौलवर करेंगर नेक्स्स नेक्सम देखते हैं है आपके पास पैंड्राइश अगर बात करता हूं तो पैंड्राइव किया है क्या है चाहिए पेंड्राइब यूजड इना कुम्प्यूटरीस की का चैसे करते हैं एन इस टॉरेज डिवाइश के तरह यूजद करते हैं यह नहीं होगा आपके पास आंसर क्या होगा स्टोरिडिक यहां पर आंसर वनेगा तो hopefully आप लोगों को यहां पर बात जो है अच्छे से यहां पर क्लेर हुई होगी कि इसका अंसर क्या बनेगा storage device यहां पर बनना है ठीक है चलते हैं next question की तरफ अगला question क्या है which one is not an output device इन में से कौन सा output device नहीं है अगर मैं बात करता हूं monitor आपको पता है output device है अगर मैं यहां पर बात करता हूं आपके पास प्रिंटर यह भी आउटपूट डिवाइस है अगर मैं यहां बात करता हूं light pen की तो light pen वहता है तो answer यहीं बनेगा ना डी option अब यहां एक साथ में आपका बहुत knowledge चेक किया जारा है कि input कभी आपको पता है और ऑठवत कभी आपको पता है की नहीं एक इत हसाथinker इन हेए एक के साक में आपके पास और यहां पे लिया जा रहा है तो output क्या होती 91 ना और printer और फ्लेक्ट आपके पास लाइट पेंज जो है आपके पास और नहीं है डन अफुली बात आपको पड़ते हैं अगले प्रेशन देखते हैं आपके पास क्या दे रखा है पॉपुलर ऑपरेटिंग सिस्टम बिंडो 10 इस अपरड़क्ट ओफ ठीक है तो यह आपके पास किसक एक सब्सक्राइब करें तेंड पुल्ष सब्सक्राइब करें उसर्थ कि इसके पास पटा होना चाहिए कि किसका है Microsoft का डन नेक्स बात करते हैं अगले क्वेशन की तरफ और अगले क्वेशन में देखते हैं क्या क्या इक बॉर्डट रहने वाला है विच और फॉल्वाइंग इस इस्टोरेंज ऑफ कंप्यूटर इन टर्म ऑफ टू जीवी कैपेसिटी देखो आज की डेट में सबसे पहले आप लोग जो थे इस के तरू यह एगा इस इस निए इसका फूल फॉर्ण रखेँ है बहुत से आगे आपके पास काम आने बला है इसका पूछा जाता है नेक्स्ट आपके पास यहां पर है इन नेट वर्किंग फॉल फॉर्म ऑफ वह यह मैं बात करता हूं तो आपके पास वैंट का फॉल सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर नहीं है पहले मैं पुर्ण को के लिए नेट्वर्क इल्ट आपको कम इन्हें स्क Щ, अत्री शोसिती तो इत्री दृılar लगता है सब्सक्राइब है जो जो भी एसा मह कुच्छे बोल सकता है कि नेक्स बात करते हैं अगला क्रिशन क्या है आपके पास अगर बात करता हूं अगर नंबर सिस्टम की में बात करता हूं सबसे पहले आता है बाइनरी सबसे पहले आपके पास नंबर सिस्टम में आता है बाइनरी नंबर बाइनरी के बात करता हूं तो फिर आता है ओक्तल की आट होती है फिर आता है डेसिमल होती है पिर आता है आपके पास एक्स डेसिमन अगर मैं बात करता हूं तो आपको पता है कि इसकी वेली सोला होती तो एक ही आंसर निकल के आ रहा है इस दिए डी ओप्षिन गूल ऐसा पोई नहीं होता है तो फाइनल आंसर इस दी आप्षिन भूल बात आपको क्लिर बढ़ते हैं अब यहां पर देखो एक क्वेशन है इस वन नोट आ वैलीड इमेल आईडी नहीं है अगर मैं बात करता हूं सबसे पहले बैलीड इमेल आईडी के लिए आपको क्या चाहिए होता है यूजर नेम चाहिए होता और एक आपके पास डोमें नेम चाहिए होता है तो अगर मैं इसी वे डिस्टिंगिश कर दूँ देखो आंसर बनेगा ए ऑप्षिन जो है वो कभी भी आ आपका आंसर बैलीड इमेल नहीं है अब देखो जब भी आप लोग करते हूं जैसे मैं बात करता हूं अशीष महरा कि अगर मैं बात करता हूं तो आपको यह समझना पड़ेगा यह एक है आपके पास यूजर नेम इसको बोलता ही यूजर नेम और इसके आगे क्या है यह होता है आपके पास डोमेंड नेम ठीक है अगर मैं यहां बात करता हूं तो आपको पता होना चाहिए तो उसका मतलब होता है आपके पास add the rate जो है segregate कर रहा है कि उससे पहले user name है उसके बाद क्या है domain name में अगर यहां पे देखता हूं तो यहां पे आपके पास add the rate missing था इस वज़े से answer बना यहां पे भी आपके पास add the rate है यहां पे भी है यहां पे भी है आप जुरूरी नहीं यह जीमेल कर लो आप पोट मेल कर लो जो मजी हाँ पर मेल लिखना चाहते हो वो कर सकते हो पर कभी भी आप लोगों के पास और रेट चाहिए अगर यह तो आप यह काम नहीं कर पाएंगे बात करते हैं अगला कॉश्ण है यह रहा अंगले विशन में क्या है अ अ डिस क्यों रच करते हैं यहां पर यहां पर कुछ काम ही नहीं है काम करते हैं किसका होगा क्या क्या करता है क्यों कि आपके पास अगले में क्या पूछा गया है विच्छ is not an operating system इन में से कौन सा operating system नहीं है आपके पास बात करता हूं आपके पास प्रोंग का खुड प्र टिया ओप्रेडिंग system है जो लार से ओपरेडिंग system है फैडवरा टिया शेटम है इसका अथ्र बने रेड है टूपरेडिंग सिस्टम है एक रेड है टूपरेडिंग सिस्टम है तो इस वज़े से अंसर क्या बनेगा बी ऑप्शन आपके पास बनने बला है अब यह क्वेशन आपने में साथ पहले वे डिसक्रस कर चुके हैं अब यहां पर पहले बता वहां किसका फुल करना था तो लिडिस्ट ड्राइब इसका अपर बनेगा अब तो पता ही था और सभी को आता ही था इसमें आप लोगों ने कुछ नहीं करना था फिर ह्ट ही थे चीड कें च्युक्स देखते हैं विच वच वन दोट अ कंप्यू्टर नेट्वर ट नेट्वर्ट त अब कर तया हो सब नेंक यहां सब पहले आपके पास आते हैं स्टार अर्ट वर्ट जिझ साट पोलोजिषट अ लइए होड़ेंग और आफ के पास हो तो यहां पर नहीं बनेगी यहां अंसर बाकी सारे का सारे क्या हें आपके पास नेट वर के टापोलोजी का मतलब होता है आगले बात करता हूं अगले विशन में आपके पास क्या दिखा गया है अगले विशन लेंगविज सी प्लस प्लस इस आपके पास इंटर्पेरेटर है या और चुरह में यह क्या होती है सारी चाहां पर को मिलती है क्योंकि अगर नोट प्रीश को कोई बात ही नहीत है असेंबल करके देगा तब भी आपको कुछ नहीं कर पाएंगे आपको यह तो आपको मिलते हैं आपको मिलते हैं कंपाइल करने के बाद आपको मिलेंगा तो आंसर यहां में बनेगा डी ऑप्शन ठीक ना नेक्स बात करते हैं यह रहा आगला विशन विच वन इन में से कौन सी आपके पास इंटरनेट की सर्विस नहीं है अगर मैं बात करता हूं यह बड़ा इंटरस्टिंग क्वेश्चन में से आपका पूरा इंटरनेट का नॉलेज चा किया जा रहा है तुद को टैलनेट क्या होता है इसको बोला जाता है रिमोर्ट वेस लोगिन रिमोर्ट वेस लोगिन मतलब मैं आपको जितना याद है मैं पहले भी आपको बढ़ा चुका हूं इसमें के रिमोर्ट वेस का मतलब होता है कि आपने से कोई बच्चा अमेरिका बैठा है पर उससे कोई काम हो नहीं रहा है हमें फोन करता है हम बोलते हैं वहीं एक सौफ़ करते हैं न्यूज भी आप लोग सुनते हैं आई टी गोल कोई ऐसा आपके पास आप्षिन नहीं है इंटरनेट में अप्सरी डी अप्शन आपको बात को एक नेक्स वेशन की बात करते हैं अब आपके पास यह पूछा गया है कि यह आपके पास एक डेसिमन नंबर 2, 4, 8, 6, 8 बास यसे आड़ कर दीजिए जिस जिसके निचे नंबर बान बन है वाहाँ से आड़ कर दो यहां पर कितना है 16 और चार बीस तो सिर्दा आंसर क्या जाएगा आपके पास एक उप्शन सिर्दा आंसर आजएगा 20 जो है इसके एक्विलेंट यह किसके एक्विलें पहले पर यह समझे लोगे क्विशन में पूछा क्या गया है कंप्यूटर लैंगविज जो होती है जो की डैट रेटर इंटू बाइंडी लैंगविज बाइंडी कोड में लिकी जाती है इस नोवन एज लैबल लैंगविज हाई लैविल का मतलब होता है यूमन अंडर इसी को क्या बोलते हैं लो लैवल लैंगविज लो लैवल लैवल लैंगविज मशीन लैंगविज तो या फिर इसे बाइंडी फॉर्म भी आप लो कई बड़ी बोल देते हैं कि यह अभी आपने देखा कि इसे बाइंदी फॉर्म का नाम भी आपने दिया तो आंसर इस बी ऑप्शन नेक्स बात करते हैं अगला वेशन क्या है और देखते हैं इन कंप्यूटर आरिक्टमेटिक लॉजिकल यॉनिट इस पाट ऑफ एक जो अब होता है तो राम को एक स्टॉरिज में आते हैं राम प्स्टॉरिज में आती है हार्डिक वी स्टॉरिज में है एई यूएक्स कुछ है नहीं तो अगर बात करता है तो सी नोट एन इंपूट डिवाइस पुट किम्प्योटर इन में इसे कौन सा इंपूट डिवाइस नहीं है तो चार चीज़ आपस जानने की कुशिश कर रहा है कि बाकी बाकी चीज़ों के बारे में आपको पता है कि नहीं है इसे साफ पूछा गा कि विचवन इस नोट इन इन से कौन सा इंपूर्ट डिवाइस नहीं है अगर आप करता हूं देखो आपके पास ट्रैक्पोर इंपूर्ट डिवाइस है बिल्कुल जोईस्टेक इंपूर्ट है लाइप लाइप इंपूर्ट है अभी आपने देखा यह तो अपने अभी देखा यहां पर आंसर बन यह को विच वन इस नॉट अप राइमरी मैमरी ओकम्प्यूटर इंवे से कौन से प्राइमरी मैमरी नहीं है आप किरों की दोंगों क्या होती है है इंदर नहीं है याद रखी रहेगा धोरी मेम्री के अदर आता है जो आएगे सारी किसमें की अंगी नले soup लोको यहां पर याद रखना है लेक्स बात करते हैं अगला कुछ यह रहा अगले विशन में देखते हैं पिक ओड़्वान आउट यहां से आप लोग एक निकालेंगे अगर ऑड़्वन की बात करता हूँ आपके पास वाइरस है प्रोजन होस है और वोम है तो यहां पर बात करते हैं कि अपर तो अफिस अगर करते हैं तो आप ले यहां कि लिए होता है है किस Ik के लिए होता हैazione के लिए कि किसके लिए होता है उन्हें के लिए Steph मैं नेक्स विशन में में देख सुष्प में क्या लिखा है मिल्टी मीडिया के उन्दर क्या करता है मन्टी मीडिया के आगके वाइस आता है स्क्ondere बाट की बात की बात है जो अगर आप टीवी देख रहे हैं आप इंटरनेट में आप यह मल्टी मेडिय तो देख रहे हो जब मल्टी मेडिया देख रहे हो चाहिए टॉपिक हो चाहिए पूछ लेता है याद रखिएगा ऐसा क्वेशन बन जाता है आपके पास इसक्रिशन में लिखा गया है अब बोल रहा है जो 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 से हार्ड़ेस का बसे दिद अंदर फिटी नहीं होती है जो बाइस पीड और एसे जो बन रहा है वह बिल्कुल सही अंसर है डी ऑप्शन वी जो स्केंडरी होती है जो एक्स्टर्णल मेंबरी होती है उसकी डेटा को स्पीड करने के आपके पास पावर होती है है वो क्या होती है काफी जादा स्लो होती है क्यों क्योंकि वहां पर वैसे डेटा खीचा नहीं जा सकता अप्सेस नहीं किया जा सकता जोगा और लगा है थीज हार फेर है इंटरनल होती है अगर बात करते हैं तो यह अ यू पिस यह विश्च क्या है आपके पस यू पिस क्या होता है इंक्रीज दा-स- नंबर इंक्रीज दा पोसेसिंग स्पीड या प्रोवाइड बैककप फावर इन इवन और इवेंट ऑफ दा पावर करता है जब हमारे पास लाइट नहीं होती है तो हमारे सिस्टम में क्या है लाइट यह प्रोवाइड करवा देता है और हम लोग यहां पर लाइट क्या कर सकते हैं हमें डैकर मिल चाहता है नेक्स बात करते हैं अगला वेशन में क्या है वीटी मिनिट प्लास अगले कुश्य में देखते हैं यहां पर क्या बोला गया है विच और फॉलॉइंग इस एन आउटकोट डिवाइस अगर आउट पुट की में बात करता हूं तो आपको देख बैब कैम एक इंपुट डिवाइस है या फिर आपके पास मिल्टी मिडिया प्रजेक्टर अब करत एक आउइपूट प्रवाइट करता है मॉस doğru लिएटर या फिर आपके पास फरक नहीं पड़ता हो अगला प्रवाइशन क्या है आपके पास हां वाइंग एंड सेलिंग गुड्स और बैब इस नौन आज आज की डेट में बहुत सारे बच्चे कोई भी बुक्स या कोई भी समान या कुछ भी आप लोग ने मंगवाना है तो किससे मंगवाते हैं आप लोग इंटरेट से मंगवाते ह पर इंटरेट के ऊपर समय समान खरीदा या बेचा जाता है इलेक्ट्रोनिक कोमर्स आपके पास यहां पर गुला जाता है नेक्स वोशन के बात करता हूं अगले आपके पास क्या है नेटवर्क टपोलोजी इन विच ओल डेटा पास्ट्रू असेंट्रल कमप्यूटर अब बस में जो होता है अब बच करते हैं यहाँ पर आंसर याद रखें के बस पालोजी नहीं बनेगा आपके पास सिंटर्लाइस डिवाइस कुछ ऐससे रूता है इसका एक जो होता है जससे के सारे डिया रहादी या कम्प्यूटरूटर आपकेOR न्यक्ठ होते है तो सेंट्रलाइज डिवाइस को क्या बोलते हैं हम लोग यहां पर क्या बोलते हैं हम बोलते हैं यही आप से यहां पर पूछा गया है इस बात करते हैं अगले में इस क्वेशन को ध्यान से समझे इसमें पूछा क्या गया है अगर यह मेनिक आपको क्लियर हो गया आप लोग ईजली आंसर कर पाएंगे और से पहले क्या पूछा गया है इस समबड़ी वांट्स तो सी यूर यूर्ल है बीन ब्राउज्ट वाइदा यूजर इन पर्टिकुलर बैप ब्राउजर देन विच और फॉर्ट फीचर इस भी आप लोगों ने इंटरनेट के उपर चलाया है जो भी आपने इंटरनेट के उपर सर्च किया है उसको मेरे क इससे जएल निकाल सकता हूं कि आपने इंटरनेट के उपर किया है इंट्रें करोंगा ब्रॉज्टर की ओपर जरूगा ब्राउजर की ऊपर जा करेंगे ब्राउजर में जाके आपने क्या चेक किया वह उससे आपके पूरी की कुर्ण ली हमारे पाइस स्कूल के सामने आ जाती है क्या देखना पसंद करते हैं क्या सा कुंटेंट आप देख रहे हैं और क्या आपके रिक्वार में यहां तो होफुली बात यह भी क्लियर है ठीक है नेक्स विशन के मैं बात करता हूं यह रहा अगला विशन में बात करते हैं बेसिक पर्पस ओफ माइक्रो प्रसेसर इस तूल बेसिक प्रसेसर जो होता है माइक्रो परस का वो क्या होता है तो रिए करता नहीं है कंप्यूट करता माइक्रोप्रसेशर अगर बात करता हूं आज की लेडर में हम लोग नहीं नहीं लैप्टॉप या कंप्यूटर या नहीं मोईल लेता है तो इसमें हम लोग क्या चेक करते हैं इसकी माइक प्रोशेसिंग स्पीड क्या है यह लोग नहीं नहीं लैप्टोप नहीं नहीं कंप्यूटर रहते हैं कि उनके स्पीड जो होती है वो नॉर्मल के मुकाबले बहुत ज्यादा हाई होती है तो कम्प्यूटिंग डेटा इस दर मेनिंग और कि मैंक्रोप्रसेसर को मैंनीप्रेट किया जा रहा है इसके स्पीड बढ़ाई जा दिए होफ़ली बात आपको अगला विशन देखते हैं अगला विशन देखते हैं डेटा बस इस नोन अगला विशन देखते हैं अगला विशन देखते हैं या आपके पास वायर होती है तब आप सारे के सारे सिस्टम को एक सेंटर डिवाइस के साथ कर पाते हो कनेक्ट कर पाते हो तो स्वांसर इस स्वाइए लिशन देखते हैं इस नो पालोविंग इस लोजिकल ऑपरेशन ऑफ के लिए लोजिकल कि अब बात करता हूं है अब लेखो मुल्टिप्लिकेशन अरिथमेटिक होता है अडिशन अरिथमेटिक होता है और आपके पास division भी अरिथमेटिक होता है आपके पास logical operation بنेगा d option logical में कौन-कौन होते हैं लेस्दन आ गया, greater than आ गया देनिक कुल कुल में एकों तो फ़िए सब्सक्राइब camera or ईक्नायों सहिए सबस्क्राइब सब्सक्राइब है और जे सब्सक्राइब कर enfin सबस्क्राइब आफ़को सब्सक्राइब को नेसं क्यूंद देखते नेच्ट एकूशन में आपके पास कह लिखा हूआ आप लोगों ने सबसे पहले फोर्थ जनेशन में यूज किया और आपके पस की बोर्ड अगर पूछ लेकि की बोर्ड यहां है टी वर जो था आप लोगों ने थार्ड जानेशन में यहां पर यूज किया था यहां पर पहले बतादो की एक है इंस्टाग्राम किया है एक प्रोफेशनल साइट है जिसके ऊपर आप लोग क्या करते हैं जो भगारा ढूटते है और अपने जिसने अपने प्रोफेशनल कर्यार के शुरुआत यहां से करते हैं लिंक दिज ता स्टार्ट कम हुआ स्पेसिफिकली स्टार्टेड इट्स इंडियन ऐपरेशन कि अिस ने स्टार्ट करना अगला करता हुआ this one and an SRAM module consume as compared to DRAM module मतलब आपके पास power की बात करेंगे double power equal power, less power या फिर more power as power SRAM जो होती है वो लेस पावर लेती है as compared to DRAM मतलब लेती है as compare to DRAM जो आप एक ऐसी बैल्यू जिसके उफर रेगुलर काम हो रहा है उसके तो ज्यादा रगेगा और एक ऐसी बैल्यू जो रखी हुई है उस पर थोड़ी ना आएगा तो एक सब्सक्राइब करती है कि आपको यहां पर समयना पड़े अगले वेशन में देखते हैं एक स्पीड एरिया या हाई स्पीड एडिया अगर बात करता हूं तो सीप्यू क्या है हाई स्पीड स्टोरेज एडिया आपके पास कंटेंड है अगला क्या है आपके पास यहां पर क्योंकि इसका मीनिंग अगर क्लीर होगा ते नहीं आपकर पाएंगे विच अलोग उस ट्रैबलिंग और सिग्नल बेटमें दिक कॉंपोनेंट इंसाइड एंड आउटसाइड और क्प्यूटर के अंदर डेटर ट्रैवल करता है वो किस देट बस के थ्रूँ सिग्नल जग dość करता है ओनन्सरे और है अगले कोशन की में बात करता हूं वेंट ट्रांजिस्टर आर मिनेचर्ड एंड प्लेज ओन असिलिकोन चिप देन दे आर नोवन एंस ठीक है आज समी कंडॉक्टर इंसुलेटर इंडॉक्टर या फिर इंटिग्रेटर सब करता हूं तो इस का अंसर बनेगा ए ऑप्षिन सबूरसा क्या है आगले कुशन में देखते हैं आगले कुशन में मन में बात करता हूं अभी आपने इसके रिपार हमें पड़ा विया एस डंतरों श्र्म जो होती या फास होती है लो होती है अब मैंने आपको पहले भी अब मिताया होगा किर स्रें कपती है तो इसका तो आगे बुला है एक्सपेंड एक्सपेंसिव चीप तो नहीं बन सकता इसका अंसर बनेगा डी ऑप्षिन एस रायम फास्टर एक्सपेंसिव देखो बेटा बहुत बच्छों आता है मन में की स्टैक्स्टैक्टिक मने रुका हुआ पर नहीं के अंदर किया आता है एसरां के अंदर सब्सें पहले आता है क्या सब्सक्राइ Major है कि अऔर आपके पास यहां पर आते हैं रिखेंट अगर बात करता हूं आगे आपके पास uyशन है इस question में देखते हैं इस question में क्या लिखा हुआ है आपके पास command line interpreter is also known as input output GUI cell या kernel इस cancer बनेगा आपके पास C option cell भी इसे हम लोग जानते हैं तो यह रहा आपका next question इसमें start करते हैं देखें क्या वो लगया है control manage and supervise each task and overall activity of computer मतलब पूरे के पूरे computer की activity को जो handle करने का task होता है वो किसका होता है Microsoft Office का motherboard का hard disk या फिर operating system का अच्छो मैं आपको यहां में पिताना चाहूंगा Microsoft Office थो MS Word हो गया PowerPoint हो गया Excel को सिर्फ particular एक को ही डिनोड करता है motherboard के उपर तो सारे के सारी चीज़े install की जाती है hard disk तो storage का काम करता है पर handling का काम जो होता वो किसका होता है operating system का यहां पे रहता है तो answer क्या बनेगा B option ठीक है चलिए यह रहा नेक्स वेशन अगले वेशन की बात करते हैं आपके पास यूनिवेक computer belong to which generation of computing device तो अगर मैं बात करता हूं तो सबसे पहले आपको इसको मानते हैं तो अगर बात करता हूं तो अगला question जो है आपके पास इसमें लिखा गया है तो यह आपके पास networking से लिखा गया है यह आपके पास detail में आपको जाने की जरूरत नहीं है इसमें सिंपल आपको याद रखना है कि application लेर आपके पास होती है जो कि separate करने का यहां पर काम करती है तो hopefully बात आपको यह भी अच्छा से clear नेक्स की बात करते हैं आपके पास यह question जो है आपके पास powerpoint से लिए गया question में क्या लिखा है what is the term to denote visual effect that appear when we move from one slide to another animation pan में answer नहीं बनेगा इसमें तो सारी चीज़े आते हैं अनिमेशन में तो दिखाया जाता कि ऐसे नहीं ऐसे रहेगा animation pan में तो सारी चीज़े मिलती है slide show कभी answer बनेगा नहीं क्योंकि पूरा को पूरा slide show चलता है तो answer क्या बनेगा transition effect में आपको यह मिलता है ठीक है next question की बात करते हैं अगले question में देखते हैं क्या लिखाया है which of the following generation of computer used to use the concept of stored program अगर stored program के बात करता हूं तो originally हमने इसको introduce कर लिया था first generation में ठीक है ना क्योंकि यहां पर magnetic drum हुआ करते थे जिनकी help से हम लोग इसका use किया करते थे यह भी बात आपको clear है next अगर बात करता हूं अगले question की अगले question में आप लोग देखें यहां पर कह लिखा है what is the keyboard shortcut for small cap मतलब आपको जो capital letter लिखे हैं को सभी को small में अगर convert करना है तो इसका shortcut क्या होता है control plus shift plus T control plus shift plus J control plus shift plus L या फिर control plus shift plus K याद रखेंगे small cap में आपके पास control plus shift plus K आपको यहां पर डालना पड़ेगा तो B option इसका answer यहां पर बनेगा next question की बात करते हैं अगले question ही रहा अगले question में देखते हैं अगले question में क्या लिखा है which of the following is also known as CUI, CUI क्या होता है character user interface या फिर command line interface ठीक है तो सबसे पहले command line interface ग्राफिकल ग्राफिकल तो बैसे नहीं बनेगा आपके पास ग्राफिकल यूजर इंटरफेस GUI होता है यह दो तरीकी के command line नहीं होता command line होता तो इस बज़े से answer क्या बनेगा यह option यहां पर answer बनेगा जली next कि अगर मैं बात करता हूं अगले question की बात करते हैं आपके पैस क्या लिखा है यह question सारे के सारे किसी ने किसी exam में आये हुए है मैं बहां सही बता रहा हूं अब आपके पास लिखा है what was the period of third generation of computer अगर third generation के वहां बात करता हूं तो दिखो option कितने नजीदी की है 1964-1951, 64-1991, 64-81 और 65-71 तो इसका answer जो है 65-71 तक officially माना जाता है अगर आप YouTube पे या नेट पे चेक कर रहूं तो कुछ और मिल सकते हैं बट यह जो है वो मैंने exam में जो आ रखे हैं वहां सही उठाए हुए हैं तो मैं इस basis पे आपको यहां पे बता रहा हूं नेक्सक्ट के अगर बात करता हूँ, अगले में क्या है अगले में देखे सिस्टम डिजाइन पोर ग्रेस político डिइक्रेडेशल अर कोड्र मृ Troy path सम्टम जान्सारएं टोल्स हम लोग इस पो अब अगले पास सिंपल सा पोछा गया है जो बहुत इंडुड्ञिक एशन डा मतलों find and replace का जो option आता है तो यह पूछा गया है कि replace अगर आप करना है तो control के साथ कौन सी option दबाते हैं यहां सकते हैं आपके पास कितना बनेगा है आपके पास यहां पर क्या है है देखते हैं यहां पर विच जनरेशन ऑफ कंप्यूटर अलाव टु डिवाइस तु रन अ मल्टीपल एंड डिफ्रेंट अप्लिकेशन एड़ सिंगल टाइम उससे पहले जो कंप्यूटर हुआ करते थे वह आप लोग सिंगल यूजर पे ए सब्सक्राइब करते हैं क्या लिखा हुआ है अगले में देखते हैं आपके पास विच और फॉलॉइंग इस्ट्यू आपके बारे में क्या ट्रू है इस एन ओडियो आउट्पुट डिवाइस हां बिल्कुल पहला तो सही लग रहा है बिल्कुल सही को दिक्कत नहीं है इन इन पुट डिवाइस ना जिना और यू इन ऐडियो वीडियो दोनों नहीं होता तो इसका और से साथ और तीकर आपके पास एक पूछने का तरीका है और कैसे आपके पास यहां पे पूछता है जोरे नेक्स की बाब बात करता हूं अगले क्वेशन में देखते हैं आगले क आपको यहां पर उप्रेटिंग सिस्टम से पूछा गया एक पूसेसर को मल्टीबल जगह पर लोकेट करके उन वैरिफेक्ट को आपको क्या करना है यूज करना है तो रेल टाइम है टाइम शेरिंग है बैच है या फिर डिस्ट्रिबूटेड डिस्टिबूशन का मतलब क्या होता है कि एक टाइम पर ही एक सिस्टम के तुरू डिस्ट्रिबूशन करी जाए मल्टीबल यूजर की तो आंसर क्या बनेगा बी ऑप्शन होफ़वली यहां तक भी आपको सारे के सारे अच्छा से क्लेर होगा जी आपका जो है उसमें चेक करते क्या लिखा हुआ हुआ है प्रेस ऑन कीवोड तो टॉगल बिट्विन वर्ड ओपन बिंडो अगर बात करता हूं तो यहां पर आप लोग जो दबाएंगे वह दवाएंगे आपको सब्सक्राइब करते हैं तो आपके बात करता हूं तो आपके पास यहां पर अंसर आएगा उससे पहले आप जो यूज किया करते थे वो होता इसी के तरहें कहीं था तो आंसर क्या बनेगा एह ऑप्शन ऑफ़ली बात क्लियर है नेक्स क्वेशन की मैं बात करता हूं अगला क्वेशन देखते हैं अगले क्वेशन में क्या लिखा हुआ है आपके पास आपके पास क्या लिखा वेशन फॉलॉइंग रैफर टू दा मेमरी इन यूर कम्प्यूटर इन में से कौन से टर्म जो है मैमरी है तो रैम तो मैमरी है यू लैंज जो है नेटवर्किंग है जो होती है मेमरी होती है मेमरी जो होती है और जो होती है पर्मानेंट याद रखेंगे जो वर्ड वह टेमप्रेरी ली झायता है स्टोरेज हम लोग पर्मनेंट के लिए यहां पर करते हैं अगला वर्ड क्या है आपके पास अगले में देखते हैं नेक्स में आपके पास लिखा है अटाइप और प्रोग्राम डाइट इंस्टोर्ड और पर्सनल कंप्यूटर तो क्लेक्ट इंफ्रमेशन बाउट यूजर इस पॉल्ड एडवेर स्पाइवेर मालवेर या फिर हैकर अगर बात करता हूं तो एडवेर जो है एड़ के उपर लगाने के त्रूब आता है मालवेर जो होता ह तव तरीके से सारे काम तो यहीं है पाइब बर्तिक्रल्ली यही काम करता है इस को मतलब बात करते हैं फॉल फॉल ओफ बात करतें है isp stand for internet service provider तो यह आपके पास computer की terminology के अंदर networking में बहुत ज़्यादा यूज होने वाला word है तो आपके पास internet service provider बी option इसका जो है राइट अंसर यहां पर बनेगा नेक्स विशन की बात करता हूं अगला विशन में क्या पूछा गया है डैश इस दी collection of web pages ठीक है तो इसको जो है आप बोलते हैं website is the collection of web pages and very first page that we see on opening the website is known as a home page तो आंसर क्या बनेगा आपके पास B option very first page जो होता हो क्या हो दा collection of webs आपके पास dash is the collection ठीक है website is the collection of ठीक है website is the collection of web pages and the first page of the आपके पास website is known as home page so B option is your the right answer ठीक है hopefully बात आपको पता चली होगी चली नेक्स बात करते हैं आपके पास peripheral यह वर्ड जो है बड़ा ही important है and example of peripheral equipment is peripheral का मतलब होता है आपके आप अपने आप में input output device तो वह होता है printer printer जो होता है peripheral devices है जो कि पीछे से इंपूड लेता है आगे आपको पास क्या देता है output देता है तो यह वर्ड याद रखना है peripheral P-E-R-I-P-H-E-R-A-R peripheral यह वर्ड याद रखेंगे बाड़ा important word है peripheral क्या है एक आपके पास device है जिसके through आप लोग input लेते हैं और पूर देते हैं और वह होता है printer नेक्स बात करते हैं आपके पास अगले विशन में क्या पूचा गया है विच्व फॉलॉइंग रिप्रेजेंट देटा transmission when इसे अव्य सबसे फार्सेज डेटा के से होता है ॐभी एसच भंब पर सेकंड जीपीएस घीपीएस गीगा परसेट तो आपके पास GBPS होगा GBP per second GBP per second GBP per second GBP per second के हिसाब से यहां पर सबसे फासे डेटा जो है ट्रांस्मिट होता है तो वो आंसर क्या बनेगा बी ऑप्षन नेक्स्वेशन की मैं बात करता हूं अगले क्वेशन आपके पास यहां पर क्या लिखा हुआ है function in MS Excel must begin with the following जब भी MS Excel में कोई भी function आप लोग perform करते हैं तो किस symbol की जरूरत आपको बढ़ती है आपके पास brackets की प्लस की greater than कि या इस एक्वल टू की तो याद रखना है जब भी MS Excel में कोई भी काम करते हैं तो हम कोई formula implement करते हैं को function लगाते हैं तो इस equal to sign हम लोग यहां पर इंप्लीमेंट करते हैं तो आंसर बनेगा सी option नेक्स की बात करता हूं अगले question में देखिए क्या लिखा गया है विच की can be used to view the slide show in powerpoint slide show में हम लोग कौन सा की जो है यूज करते हैं f5 हो गया आपके पास f2 हो गया f7 हो गया f9 हो गया अगर मैं बात करता हूं f5 से आप लोग अगर करते हैं तो powerpoint में आपका पूरा का पूरा slide जो है यहां पर चल पड़ता है तो इसका अंसर बनेगा f5 f2 किसके लिए होता है री नेम करने के लिए होता है यह याद रखेंगे यह किसके लिए होता है नॉर्मल में हर जगा पर आपके पास word में भी काम करता है है रीनेम करने के लिए ठीक है ना कैसे भी फॉल्डर को अगर रीनेम करना तो से हम लोग कर सकते हैं और रहे गारे अगले कोशन में आपके पास क्या लिखा हो यहां पर और नेक्स गेशंगे बिंदा करेक्टर तूदा ऑधा करसब लेफ्ट से राइट से आपके पास बोट A and B या फिस सेंटर इसका अंसर बनेगा राइट साथ से आपके पास डिलीट जो है यूँ गरके डिलीट करता है राइट और इसका होता और इंटेशन जो है राइट साइट से होता है यूँ गरके एक एक इसमें डिलीट होता चाथा तो आटेट्र लिंक बोलते हैं आई-पी अड्रेस लुक्स वहते हैं तो जर्नली आपके पास जो ए रिया होता है उसको हम लोग मेल वोक्स में अटेस्ट को करते हैं आई-पी अड्रेस को प्रवैड करता है है hyperlink किसी और का address होता है तो इसका answer क्या बनेगा C option mailbox next अगर आगे बात करता हूं अगले क्वेशन में अगले क्वेशन में आपके पास यहां पर क्या लिखा हुआ है विच की combination is used to insert the line break line को अगर break करना है तो हम किसका use करते हैं लाइन को अगर break करना है तो shift plus center का old plus क्प्राइब का सुंच्छन प्लैसेन प्लेस में आप्स इस तो आपके तो मूमेंट यहां पर चीजों को मैनेज किया जाता है नेक्स अगर बात करता हूं अगला आपके पास क्या है इस क्विश्चिन में देखते हैं आपके पास आपके पास यहां पर अगर अगर इसका मीनिंग ही होता है इसका मीनिंग ही अपने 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 होता है तो आप लोग जो यूज करते हैं वह क्या है इक कंप्यूटर में फ्रेम कंप्यूटर जो होता है यह से पडल को चलानी के लिए कंप्यूटर लगा रहा है जो कर रहा है चेरन wise करते हैं और न दीचितिति यह वांच Л pregunta कप्रेइज अंबैडाइड कंप्रेटर करते हैं आपके अगले च्वेश्टøre में और और विच टैप और पैंज मेबरी में होती है या क्या चाश में में मेम री होती है या फिर डबल बीपी रों होता है यहां बात बात कर रहा हूं कि यहां पर किस नाम से जानते हैं उसके इसा पूछा गया है विच टाइप उफ मेमरी जब आपके पास जनुलिक यहां पर डबल इपी रॉम इसको हम लग डॉक्टर सॉलोमन डॉक्टर सॉलोमन एंड मकाफे इस पॉपुलर वाइरस है आपके पास ऑपरेटिंग सिस्टम है तो क्या है डॉक्टर सॉलोमन और मकाफे आप लोग सारे जानते हैं डॉक्टर मुःटर सौलोमन पैसे की का है दोनों को दूनों एंटी वायरास जिसका हम लोग यूज करके आपने सिस्था में से वायरेस को डिनेक्ट करने के लिए यूस करते हैं थीक है तो वायरेस तो कभी आंसर बैसे भी नी बना था डोक्टर नें तो बैसे भी लोजीक निया बनता आपको आपको आंसर याद रखना इसका अंसर बनेगा बी ऑप्शन हाइपर लिंक उसको को बोला जाता है किवई समय पेपर में इसका सभाइब पूछ लेता है रिसोर में रिसोर्स कि लोपाञ अरन कि यह जी फॉर्म रिसोर्स लोकेटर से बोला जाता है तो होपफ़ली बात आपको क्लियर है नेक्स विशन ये बात करता हूं अगले विशन में आप लोग देखते हैं क्या है नेक्स्ट है इन ms word सुपर स्कृप्र नैज टुआट का स्टाईल के अपड़र मैं लेखिते these all are font effect next देखते हैं अगले कुशन में अगर हम बात यहां पर करते हैं सबसे पहले which function is used to enter the current time in the worksheet यह याद रखना है most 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 important है अगर आप is equal to now लिखते हैं तो current time आपके पास आ जाता है आपके पास current time current time अभी क्या चल रहा है कि याद रखेंगे बहुत बहुत ज्यादा important question है पता नहीं पचासों बार यह पूछा जा चुपा ठीक है नेक्स अगर बात करता हूं अगले question में क्या लिखा हुआ है which sign is used to specify the cell range आपके पास यह जो होता है इसको पॉलन बोलते हैं इस ताइन को क्या बोलते हैं जैसे सीवन से लेके तक अगर मैं यहां बात करता हूं तो यह बता रहा है कि continuous range को continuous range को यह define कर रहा है इस इवन से लेके c3 तक आपके पास जो भी function जैसे मान लो यहां पर इस सम का function था इस दिकर तो सम यह कर जाएगा परफॉर्म कर देगा तो पोलन से डिफाइन किया जाता है आपके पास उसकी range को परण्वेशिन है और बात करता हुँ अगर कुशा है में क्या लिखा हुआ है अगले में क्या देखते हैं आपके पर सर्थ दा प्रीक्वेंट्ली यूजबशीन फैनि अभ दर कंप्प्यूंट रोग्राम अ लांइक लिआग क्या प्र Всем आपके पास इस मेमरी होता है रिजिस्टर जो है प्रांसवर करने के लिए अब यहां पर पूछा गया था मोस्ट फ्रिक्वेंटली यूज़ तो इसको आपने सुना भी होगा कैशे मेमरी बोलते हैं कुछ सबसे पहले आपके पास सबसे पहले आपके पास इंडिये में बना था उसका नाम था आपको याद रखना है अब आपके पास यह पता होना चाहिए अब यह देखो यह वर्ड और लिखा है पीसी तो मेरे को लगता है आपको सारे जानते हैं परस्नल कप्यूटर अब यह लिखा है बट इस अपी डीए पी डीए क्या होता है इसका फुल फॉर्म पूछ लेता है आंसर तो यह है पर अडिशनल इंफ्रमेशन में एड़न करिए पी डीए होता है परस्नल डीजिटल अशिस्टेंस यह फुल फॉर्म पूछ लेता है तो आपको यह पता रखना है कि पी डीए स्टेंट फर परस्नल डीजिटल एसिस्टेंस का फुल फॉर्म होता है जो कि आपके एग्जाम के लिए जरूरी है कि नेक्स्ट अगर मैं बात करता हूँ अगले क्रिशन में आपके पर स्क्यार लिखा हुआ है यहां पर लिखा हुआ है विच ऑफ फॉलोइंग की फंक्शन ऑफ फायरवाल मोनीटर करना है डिलीट करना है कोपिंग करना है यह मूविंग आप लोग एक बात तो जानते है क इसका नहीं करता है कि शही चीजिश को डिलीट होता है मौनीटर करने के बाद और आप लोगों को यहां से पूछा जाता है यह मैंने इसको चेक कर लिया है कि भंगा स्कार करते हैं तो मुनीटर करने का काम करता है उसको डिलीट करने का काम होता है सब्सक्राइब करते हैं तो अगले कुशिन में आपके पास क्या लिका हुआ वें यू कट और कोपी इन्फोमेशन जब भी आप लोग किसी को कट करते हैं को पी करते हैं तो इट गेट प्लेजड इन तो जब पहली बात इंडरेनेट तो कभी आंसर नहीं बनेगा अंसर अब क्लिप आट के ऊपर तो डिजाइन मिलते हैं तो यह भी आंसर नहीं बनता है अब यहां बहुता है कि जब ही टैम्परेरी टाइम के लिए किसी जगह से उठाकि तो डुसरी जगह के उपर लेकि जाते कट करते करते हो दूसरी जगाह करने के लिए चाहिए वह होता है वह उसको बोलते हैं क्लिप बोर्ड आप लोग यहाँ पर नाम देते हैं तो इसके साथ आज के सेरी को हम यहां पर खतम कर रहे हैं और मैं उमीद करूंगा कि जितना भी आपने पड़ा है यहां से मैक्सिमम केशन आपको आपके एक्जाम में मिले और विश यू बैरी जो है आप पूरी-पूरी इमानदारी से तयारी करें और ग्यानम की पूरी टीम की तरफ से आपको बेस्ट ओफ लक्ग आपका पेपर भी आ चुका है और पूरी इमानदारी और पूरे जोस के शाथ उस की तरफ से बेस्ट आफ लग्स पूर्फिस्ट है। हमारी पूरी करनम की टीम की तरफ से बेस्ट आफ लग्स पूर अव्रिवर्वर्ड थैंक्य।